हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे स्टैंडर्ड सेवन का subject English, unit number three, today comes every day. Last video में हमने इसकी एक्टिविटी टू करी थी, आज हम इसकी करेंगे एक्टिविटी थ्री। देखो एक्टिविटी थ्री में आपको ए में क्या दे रखा है, read about an artist, sorry read about an artist in the school. अब देखो आपको इसमें एक आर्टिस्ट के बारे में बताया, आर्टिस्ट यानी होता है कलाकार। आर्टिस्ट के बारे में बताया जो कहाँ है, स्कूल में है। तो देखो हम पढ़ते हैं इसके बारे में। Mister sorry Mrs Dhorwani is is a different type of artist. Mrs Dhorwani जो है वो क्या है, बहुत अलग टाइप की आर्टिस्ट है, यानी कि कलाकार है। She can draw whatever we ask her to draw, मतलब जो हमें, जो भी हम उन्हें बनाने के लिए बोले वो ड्रॉ करके बना देती है। She can she can even draw a sentence. Sentence यानी कि वाक्य। देखो बच्चों, आपको कोई ड्राइंग हो तो वो ड्रॉ कर सकते हो, लेकिन अगर कोई वाक्य ड्रॉ करने को बोलो तो आप ड्रॉ कर पाओगे? जैसे कि मैं चल रही हूँ, मैं खा रही हूँ, मैं दौड़ रही हूँ, ऐसा कोई वाक्य आपको बोले और वो बोले कि आपको ये ड्रॉ करना है तो वो आप बना सकोगे? नहीं बना सकोगे ना। लेकिन जो मिसिस धोरवानी है वो एक सेंटेंस भी यानी कि वाक्य भी ड्रॉ कर सकती है। Today she is in Navagam primary school. वो कहाँ पे है? नवागाम प्राइमरी स्कूल पे है। तो देखो चलो अब वहाँ के बच्चों ने उन्हें क्या ड्रॉ करने के लिए बोला है और उन्होंने कौन से सॉरी कौन से सेंटेंस ड्रॉ करे उसके बारे में हम देखते। Work in group, read the table, find out what the student said and what Mrs Mrs Dhorwani drew. मतलब कि हम देखते कि स्टूडेंट्स ने उन्हें क्या बोला और मिसिस धोरवानी ने क्या ड्रॉ करा है। देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे स्टूडेंट्स ने उन्हें जो सेंटेंस बोले वो है और यहाँ पे जो मिसिस धोरवानी ने ड्रॉ करके दिखाया है वो है। तो चलो फर्स्ट में आपको क्या बोला है, student said a bike with roof. Roof का मतलब होता है बच्चों छत। अब, आ, मिस, आ, किसी स्टूडेंट्स ने उन्हें क्या बनाने के लिए बोला, एक बाइक बनाने के बनाने के लिए बोला है, किसके साथ, रूफ के साथ, यानी कि छत के साथ, छत वाली बाइक बनाने के लिए बोला है। तो देखो आपको यहाँ पे ड्राइंग दिख रही है इसकी, देखो बाइक है और इसके ऊपर क्या है, रूफ यानी कि छत लगी हुई है। तो बना दी ना उन्होंने छत वाली बाइक। तो देखो बच्चों ये तो एक ड्राइंग थी जो उन्होंने बनाई, लेकिन अगर वो एक वाक्य बनाएंगे तो किस तरह से बनाएंगे। देखो दूसरे स्टूडेंट ने उन्हें क्या बोला, वॉक। वॉक यानी होता है चलना। तो अब इसे कैसे ड्रॉ करके बताएंगे, तो देखो उन्होंने एक ट्रायंगल कर्व बनाया, इस तरह से चलने की निशानी उन्होंने इस तरह से बताई है। तो ये बनाया उन्होंने ड्राइंग करके बताया, यानी कि चलना। अब देखो किसी और स्टूडेंट ने क्या बोला, I am walking, यानी कि मैं चल रहा हूँ। I am walking का मतलब होता है मैं चल रहा हूँ। तो अब उसे कैसे ड्रॉ करके बताएंगे, तो देखो चलने का उन्होंने इस तरह से बताया, लेकिन मैं चल रहा हूँ तो उसे कंटिन्यूस वो करेंगे। तो देखो इन्होंने ऐसे करके इसे कंटिन्यू करा, यानी कि इसे लंबा खींचा, यानी कि मैं चल रहा हूँ। तो इस तरह से उन्होंने सेंटेंस को ड्रॉ करके दिखाया। देखो नेक्स्ट में क्या है, I walked yesterday.
अब देखो बच्चों, यस्टरडे का मतलब होता है बीता हुआ कल, यानी कि गया। आपको आपको पता है ना कि टेंस आपके कितने तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है पास्ट, फिर होता है प्रेजेंट और होता है एक फ्यूचर। तो पास्ट का मतलब होता है भूतकाल, प्रेजेंट यानी वर्तमान काल यानी कि जो अभी चल रहा है, और फ्यूचर यानी कि हमारा आने वाला काल, और पास्ट होता है जो हमारा बीता हुआ काल है। तो देखो यस्टरडे, यस्टरडे किस में आएगा? पास्ट में आएगा क्योंकि वो बीता हुआ काल है, तो यस्टरडे यानी कि बीता हुआ कल। तो देखो यहाँ पे क्या बोला है, I walked yesterday यानी कि मैं कल चल रहा था। तो वो बच्चों कल चल रहा था, लेकिन आज क्या है, रुका हुआ है। तो कैसे बताएगा? पहले तो चलने की निशानी बताएगा, यानी कि ये चलने की निशानी है, और फिर क्या करिए उसने स्ट्रेट लाइन, यानी कि ये आज प्रेजेंट बताए। आज वो रुका हुआ है लेकिन कल वो क्या कर रहा था, चल रहा था। I walked yesterday. तो इन्होंने किस तरह से सेंटेंस ड्रॉ करा है, देखो लेफ्ट में, सॉरी राइट में इन्होंने स्ट्रेट लाइन बनाई। पहले फर्स्ट इन्होंने चलने की ड्राइंग बनाई है, उसके बाद स्ट्रेट लाइन बनाई है। लेकिन ये, ये क्या दर्शा रहा है, वो क्या दिखा रहे, यानी आज ल-, जो लड़का है वो रुका हुआ है लेकिन कल चल रहा था। तो पहले इन्होंने चलने की सिंबल बताया, उसके बाद स्ट्रेट लाइन यानी कि वो रुका हुआ है। तो आया बच्चा समझ में आपको इसका मतलब? अब नेक्स्ट देखो क्या बोला उन्हें, I sorry I will walk tomorrow. Tomorrow का मतलब होता है आने वाला कल। यस्टरडे यानी कि बीता हुआ कल और टुमारो यानी कि आने वाला कल। और जहाँ पे भी विल आए यानी कि वो आपका कौन सा वाक्य, कौन सा सेंटेंस बन जाएगा, फ्यूचर सेंटेंस बन जाएगा, यानी कि वो आने वाले कल में ये चीज़ें करेगा। अभी उन्होंने करी नहीं, आने वाले फ्यूचर में यानी कि आने वाले कल में वो ये चीज़ें करेगा। टुमारो यानी कि कल करेगा आने वाले समय में। तो ये सेंटेंस किस में चला जाएगा, फ्यूचर टेंस में चला जाएगा, यानी कि भविष्य काल में चला जाएगा। तो देखो I will walk tomorrow, तो इसका मतलब होता है वो कल चले, सॉरी आई है मतलब कि मैं कल चलूँगा, मैं कल चलूँगा इस तरह से। तो आज क्या, आज नहीं चल रहा है वो, आज तो रुका हुआ। तो उन्होंने पहले फर्स्ट में स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करी यानी कि प्रेजेंट में वो रुका हुआ है, और आने वाले कल में यानी कि कल वो क्या करेगा, चलेगा, सॉरी मैं चलूँगी। तो इस तरह से चलने वाला सिंबल उन्होंने कहाँ बाद में बताया है। तो पता चला बच्चों आपको, मतलब प्रेजेंट में वो अभी रुका हुआ है, प्रेजेंट में मैं रुकी हुई हूँ, तो मैं क्या करूँगी, यहाँ पे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करूँगी, लेकिन कल मैं चलने वाली हूँ, तो उसके बाद क्या करूँगी, ये कर्व बनाऊँगी इस तरह से। तो मतलब मैं कल I will walk tomorrow. देखो चलने का निशान I am walking यानी कि मैं चल रही हूँ, तो इस तरह से उन्होंने बनाए I walked yesterday, मैं कल चली थी, तो चलने का बताया उन्होंने इस तरह से। बाद में आज क्या है, मैं रुकी हुई हूँ, तो फिर स्ट्रेट लाइन बना दी उन्होंने।
तो और I will walk tomorrow यानी कि मैं कल चलूँगी। तो क्या करा है उन्होंने, पहले स्ट्रेट लाइन बनाई यानी प्रेजेंट में तो मैं रुकी हुई हूँ अभी, अभी वर्तमान काल में, लेकिन कल चलूँगी। तो उन्होंने बाद में राइट में क्या बनाया, कर्व बनाया, इस तरह से चलने का सिंबल बताया। देखो नेक्स्ट क्या है, I walk Everyday, मतलब कि मैं रोज़ चलती हूँ। तो रोज़ का क्या है, आज मतलब ये देखो आपका च-, ये बताया, फिर ऑब्लिक करके फिर चलने का निशान बताया, ऑब्लिक करके फिर चलने का निशान। तो इसका मतलब क्या होता है, I walk Everyday यानी कि मैं कल भी चली थी, मैं आज भी चलूँगी और मैं कल भी चलूँगी, आज भी चल रही हूँ और कल भी चलूँगी। तो देखो मैं कल चली थी तो इस तरह से बताया, मैं आज भी चल रही हूँ, तो फिर आज ये चलने का निशान बताया और मैं आने वाले कल में भी चलूँगी, रोज़ चलूँगी, तो फिर आपको चलने का ये निशान बताया। देखो नेक्स्ट क्या है, ही इज़ वॉचिंग टीवी, यानी कि वो क्या कर रहा है, टीवी देख रहा है। देखो क्या है, देखो बच्चों जहाँ पे भी आपको I N G वाला रूप दिखे तो वो आपका वाक्य कौन सा होता है, प्रेजेंट टेंस यानी कि वर्तमान काल, यानी वो क्रिया क्या हो रही है, चालू है। देखो यहाँ पे भी I N G लगा है, W A T C H I N G यानी कि he is watching TV यानी वो टीवी देख रहा है। देखो यहाँ पे वॉकिंग I N G यहाँ पे भी लिखा हुआ है, तो ये भी कौन सा I am walking यानी कि मैं चल रही हूँ, यानी वो क्रिया आपकी चल रही है, वो क्रिया आपकी हो रही है। तो ये कौन सा हो रही है यानी वो कौन सा टेंस बनेगा आपका, प्रेजेंट टेंस बनेगा। हमेशा याद रखना कि जहाँ पे भी I N G वाला रूप लगे तो वो आपका प्रेजेंट टेंस ही होता है। जहाँ पे भी विल दिखे आपको इस तरह से तो वो आपका कौन सा सेंटेंस बनेगा, फ्यूचर सेंटेंस बनेगा। और ईडी वाला स-, अ, स्वरूप लगे तो वो कौन सा बन जाएगा, पास्ट सेंटेंस बन जाएगा, सॉरी पास्ट टेंस बन जाएगा। तो इस तरह से आपको पता चल जाएगा कि ये वाक्य जो सेंटेंस है वो आपको फ्यूचर सेंटेंस है, प्रेजेंट है या फिर पास्ट सेंटेंस है। अब देखो ही इज़ वॉचिंग, तो ये कौन सा सेंटेंस बना आपका, पास्ट, अ, पास्ट प्रेजेंट या फिर फ्यूचर, कौन सा बना, राइट, प्रेजेंट, अ, प्रेजेंट सेंटेंस है ये। देखो he is watching TV यानी कि वो टीवी देख रहा है। तो यहाँ पे उन्होंने इस तरह से आँखों का कुछ सिंबल बनाया और उसके बाद टीवी का सिंबल बनाया। अब नेक्स्ट सेंटेंस में क्या बोला आपको, he watch TV last night. Last night यानी कि कल रात, लास्ट यानी कि, तो ये कौन सा कल रात, वो देखिए ईडी वाला यानी कि आपका ये पास्ट टेंस बन गया, और लास्ट नाइट इससे भी आपको पता चल जाएगा ये पास्ट टेंस है, यानी कि उसने कल टीवी देखी थी कल रात, तो उसने देखी थी तो आज वो कुछ नहीं कर रहा है, तो कल देखी तो पहले ये सिंबल बना दिया उसने देखने वाला, और आज वो प्रेजेंट में वो क्या कर रहा है, कुछ नहीं कर रहा, तो उसने फिर क्या बना दी, स्ट्रेट लाइन, जैसे इसमें बताया था ना कि कल वो च-, कल मैं चल रही थी लेकिन आज मैं कुछ नहीं कर रही, स्टॉप हो, तो यहाँ पे क्या स्ट्रेट लाइन बनाई है। तो उन्होंने क-, यहाँ पे भी वॉचिंग टीवी में भी क्या बताया कि कल टीवी देख रहा था वो, लेकिन आज उसके बाद स्ट्रेट लाइन बनाई है। He will watch TV.
विल, देखो विल आया तो आपका ये कौन सा सेंटेंस बना, फ्यूचर सेंटेंस बना। तो क्या करेगा वो, कल टीवी देखेगा। तो आज टीवी नहीं देख रहा तो उसके लिए उसने क्या बनाई, स्ट्रेट लाइन बनाई और कल देखेगा तो उसके बाद ये वाला सिंबल बनाया। लास्ट में क्या, he watch, he watches TV Everyday, वो हर रोज़ टीवी देखता है, मतलब कल भी देख रहा था, आज भी देख रहा है और आने वाले कल में भी, भी वो टीवी देखेगा। तो देखो कल भी देख रहा था तो उसने टीवी का ये बताया, आज भी देख रहा है तो उसने टीवी का फिर ऑब्लिक करके टीवी का ये सिंबल बताया और आने वाले कल में भी देखेगा तो उसने फिर से ऑब्लिक करके ये बताया। कहीं पे भी वो रुका हुआ नहीं है तो स्ट्रेट लाइन की ज़रूरत नहीं है इसमें। आया बच्चों आपको ये वाला सेम, ये समझ में आपको? ठीक है, देखो लास्ट, अब नेक्स्ट देखो क्या है। देखो सी में क्या है, read the sentence about Mrs Dhorwani. If she, if the sentence is so daily activity write daily, if the sentence show regular activities write regular, and if the sentence show habitual activities write habit. देखो आपको कुछ सेंटेंस दे रखे हैं यहाँ पे, अगर वो सेंटेंस आप रोज़ करते हो, सॉरी मिसेस धोरवानी, मिसेस धोरवानी ये चीज़ें रोज़ करिए, करती है तो आपको उसमें क्या करना है। देखो ये सेंटेंस आपको मिसेस धोरवानी के बारे में बताया है कि ये उसकी, उसकी डिटेल्स बताई गई है। तो आपको देखो वो अगर ये चीज़ें रोज़ करती है तो आपको क्या लगाना है, डेली लिखना है। अगर वो नियमित रूप से करने, करती है, जैसे कि हफ्ते में एक आध बार करती है, जैसे कि हर हफ्ते कोई एक दिन फिक्स हो कि हर सैटरडे संडे वो ये चीज़ें करती है, तो फिर उसमें क्या लगाओगे आप, रेगुलर लगाओगे, यानी कि नियमित रूप से होती हो वो चीज़ें, तो आपको क्या लगाना है, ये लगाना है, रेगुलर लगाना है। और हैबिचुअल यानी कि आपकी आदत हो, यानी सॉरी मिसेस धोरवानी की वो चीज़ें क्या है, हैबिचुअल, यानी कि उसको इन चीज़ों की आदत हो, तो उसमें आप क्या लिखोगे, हैबिट लिखोगे, ये वाला सेंट, ये वाला वाक्य। तो देखो अब हम उसके सेंटेंस पढ़ते हैं। फर्स्ट सेंटेंस क्या है, she gets up early in the morning, यानी कि वो हर रोज़ जल्दी मॉर्निंग में सुबह जल्दी उठ जाती है। तो वो क्या हुई, वो रोज़ ये चीज़ें करती है, रोज़ वो जल्दी उठती है, तो वो क्या हुआ, डेली, यानी कि उसका रोज़ का काम है जल्दी उठना, तो वो क्या हुआ, डेली में आएगा, यानी हर रोज़ करते। She often draw pictures at noon time. Noon time यानी होता है दोपहर का टाइम, तो वो क्या करती है, ड्रॉ कर, पिक्चर्स ड्रॉ करना, यानी दोपहर के टाइम में वो पिक्चर्स चित्र बनाती है, ड्राइंग करती है। तो वो क्या हुई, ड्राइंग करना एक तरह से आदत हुई, तो वो उनकी क्या हुई, हैबिट। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, हैबिट, हैबिचुअल एक्टिविटी हुई, तो हम यहाँ पे हैबिट लिखेंगे, क्योंकि वो ड्राइंग करना तो एक तरह से हमारी आदत ही हुई ना। She always draw with her left hand, तो वो क्या करती है, वो हमेशा किससे ड्रॉ करती है, अपने लेफ्ट हैंड से, यानी कि बाएँ हाथ से करती है वो हमें, जैसे आपकी आदत हो, या तो आप दाएँ हाथ से लिखोगे या फिर बाएँ हाथ से लिखोगे, तो आप क्या बोल, कोई अगर आपसे पूछेगा तो क्या बोलोगे कि मुझे तो दाएँ हाथ से लिखने की आदत है या फिर मुझे बाएँ हाथ से लिखने की आदत है। तो उन्हें किस हाथ से लिखने की आदत थी? लेफ्ट हैंड, यानी कि बाएँ हाथ से लिखने की आदत थी। तो वो क्या हुई, उनकी आदत हुई, एक तरह से हैबिट हुई, तो हम यहाँ पे हैबिट डालेंगे। She visits, uh, sorry, she visit, uh, visit school in her area every Tuesday. तो वो क्या करती है, हर ट्यूसडे अपने एरिया, एरिया के स्कूल में क्या करती है, विजिट करती है हर ट्यूसडे, यानी कि हर मंगलवार को। तो देखो हर मंगलवार हफ्ते के हर एक दिन वो करती है, तो वो नियमित रूप से वो काम करती है, तो मतलब रेगुलर हुई वो इन चीज़ों में नियमित रूप से कर रही है, तो क्या आएगा यहाँ पे, रेगुलर आएगा। She never takes part in a painting exhibition. तो बच्चों एग्जीबिशन का मतलब होता है प्रदर्शन, पेंटिंग के प्रदर्शन होते, तो उसमें वो क्या करती, कभी पार्ट नहीं लेती, कभी भाग नहीं लेती पेंटिंग के प्रदर्शन में। तो ये उसकी आदत है, यानी कि उसे भाग लेना या नहीं लेना ये उसकी अपनी पर्सनल चॉइस होती है, उसकी पर्सनल आदत है। तो यहाँ पे हम क्या डालेंगे, हैबिट डालेंगे। तो आपको बच्चों समझ में आया डेली का मतलब हैबिट और रेगुलर, कहाँ पे हमें डेली लगाना, यानी जो चीज़ें रोज़ रोज़ बरोज़ होती हैं हम वहाँ पे डेली लगाएंगे। जिन चीज़ों की हमें आदत होती है, यानी कि हमें आदत है ये चीज़ें करने की, तो वहाँ पे हम हैबिट लगाएंगे। और जो चीज़ें हम नियमित रूप से करते हैं तो हम वहाँ पे क्या लगाएंगे, रेगुलर लगाएंगे। तो देखो एक्टिविटी फोर भी इससे रिलेटेड ये देखो क्या है, એ મેં देखो હવે નીચેના નીચેના ક્રિયાસૂચક શબ્દો વાંચો, તેમાંથી જે ક્રિયા તમે દરરોજ કરતા હો તેની સામે डेली, यानी कि जो आप रोज़ करते हो उसके सामने डी लगाना है, डेली का डी। નિયમિત કરતા હોય એની સામે રેગ્યુલર आर, यानी कि जो नियमित रूप से करते हो उसके सामने आर लगाना है रेगुलर का, અને ટેવ રૂપે કરતા હોય એની સામે हैबिट का एच ये लिखना है, यानी कि जो जो चीज़ें करने की आपको आदत हो उसके सामने आपको हैबिट का क्या लगाना है, एच लगाना है। देखो यहाँ पे कुछ सेंटेंस, आप अब अब कौन सी चीज़ें रोज़ करते हो, कौन सी चीज़ें डेली करते हो और कौन सी रेग-, रेगुलर करते हो, तो उसकी और कौन सी चीज़ों की आपको आदत है, तो वो अपने आप से आपको क्या करनी है, ये एक्टिविटी आपको खुद से करनी है। जैसे कि टेक बाथ, यानी कि टेक बाथ का मतलब होता है नहाना, तो आप रोज़ नहाते हो ना कि नहीं नहाते, तो अगर आप रोज़ नहाते हो तो आपको क्या लिखना है यहाँ पे, डी लिखना है, यानी कि वो क्या है आपका रोज़ का काम है। फिर ड्रिंक मिल्क, यानी कि दूध पीना, तो वो भी आप रोज़ करते हो, रोज़ दूध पीते हो ना, तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, डी लिखना है उसका भी, यानी कि ये आपका रोज़ का काम है। Do homework, तो होमवर्क आप रोज़ करते हो ना अपना होमवर्क जो भी मिलता है वो, तो यहाँ पे डी लगाओ। या फिर आप रेगुलर करते होंगे, जैसे कि आपने कोई डे फिक्स कर रखा होगा दिन के आप ट्यूसडे को अपना होमवर्क या फिर संडे को यानी रविवार को अपना होमवर्क कंप्लीट करोगे, तो इस तरह से तो यहाँ पे आप डी भी लगा सकते हो या फिर आर भी लगा सकते हो, जैसे कि रेगुलर करते हो या फिर डेली करते हो। मेक टी, चाय बनाना, ब्रश ब्रश टीथ यानी कि दांतों को ब्रश करना, फिर आस्क क्वेश्चन यानी क्वेश्चन करना। तो ये सारे देखो आपको सारे सेंटेंस दे रखे, उनको आपको क्या करना है, जो डेली करते हो उसके सामने डी लगाना है, जो रेगुलर करते हो उसके सामने आर, और जो चीज़ें करने की आपको आदत है जैसे कि सिंग सॉन्ग्स यानी कि आपको गाना गाना, तो वो चीज़ें करने की आपको आदत है तो उसके सामने क्या लगाओगे, आर लगाओगे। तो क्या करोगे बच्चों, ये एक्टिविटी आपको खुद करोगे, ठीक है। अब देखो बी में आपको क्या दे, write write ten sentences about yourself, मतलब आपको अपने बारे में दस सेंटेंस लिखने, दस वाक्य लिखने। Read them aloud to your group. देखो दस वाक्य लिखने, जैसे कि I take a bath early in the morning, यानी कि मैं रोज़ सुबह जल्दी उठ के नहाने जाता हूँ। फिर सेकंड क्या है, आई हेल्प माय फ्रेंड्स, मैं अपने फ्रेंड्स की हेल्प करता हूँ। इस तरह से आपको अपने बारे में दस सेंटेंस बना के यहाँ पे लिखना है। उसके लिए आप देखो ये सेंटेंस भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि <clears throat> I drink milk Everyday, I do my homework Everyday. इस तरह से आपको आप इन सेंटेंस का यूज़ करके भी यहाँ पे अपने बारे में दस सेंटेंस बना के लिख सकते हो, या फिर आप अपने बारे में कुछ और लिखना चाहो तो भी यहाँ पे कर सकते हो। तो एक्टिविटी फोर क्या करना है बच्चों, आपको अपने आप से करनी है, खुद से करनी है, ठीक है। अब देखो एक्टिविटी फाइव देखो, हम एक्टिविटी फाइव करेंगे। A cuckoo lives near cuckoo's house, let's meet them. देखो ये एक ये कुक्कू दे रखी है और एक ये कुक्कू, तो ये वाली जो कुक्कू है वो कौन है, ये है, और ये जो कुक्कू है यानी कि कोयल, वो कौन है, ये है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें दोनों कुक्कू के बारे में जानेंगे, ठीक है। देखो आपको क्या लिखा है यहाँ पे, कुक्कू लाइक्स कुक्कू, यानी कि ये कुक्कू इस कुक्कू को क्या करती है, लाइक करती है, यानी पसंद करती है, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या, there is a big neem tree near my house. तो इसने, इस कुक्कू ने क्या बोला है कि यहाँ पे क्या है, नीम का पेड़ है मेरे घर के पास में। A cuckoo lives there, cuckoo यानी कि कोयल, लिव्स यानी कि रहना, तो कुक्कू वहाँ पे क्या रहती है, नीम के पेड़ पे कुक्कू रहती है। It start singing early in the morning, वो क्या करते हैं रोज़ सुबह सिंग, यानी कि आपको पता है कोयल गाती है, कितना मीठा गाती है, तो वैसे ही क्या बोल रही है ये कुक्कू, क्या बोल रही है कि ये मेरी जो कोयल है जो मेरे पेड़ के ऊपर रहती है वो क्या करती है, रोज़ सुबह जल्दी क्या स्टार्ट करती है, सिंगिंग यानी कि गाना स्टार्ट करती है। I hear it around five A M, मैं उसे कब सुनती हूँ, फाइव ए एम यानी कि सुबह पाँच बजे सुनती हूँ।
तो कुकू क्या बोल रही है कि वो हमारा क्या है, अलार्म क्लॉक है। या जैसे कि अब कभी कभी आपको अलार्म क्लॉक पता है ना कि जैसे आपको कभी उठना हो सुबह जल्दी तो अलार्म लगा के सोते हो ना, तो वह या फिर मम्मी को बोलते हो कि मम्मी मुझे इतने बजे उठा देना जल्दी, तो फिर क्या बोलते, कुकू क्या बोल रही है कि ये जो कोयल है वो क्या है, हमारा अलार्म क्लॉक है, यानी कि हमें जल्दी उठा देती है। All my family members like to wake up with its voice. Family members यानी कि परिवार के सदस्य, हमारे परिवार, मेरे परिवार के जो भी सदस्य उन्हें उसकी आवाज़ के साथ, वॉइस यानी कि आवाज़ के साथ उठना बहुत पसंद है। वेकअप यानी उठना, उसकी आवाज़ के साथ, मधुर आवाज़ के साथ उठना बहुत पसंद है। I try to take some photograph of it. मैंने उसके का ट्राई किया, काफ़ी फ़ोटो फ़ोटोज़ लेना उसका ट्राई किया है। But it hides itself behind the leaves, यानी कि मैंने काफ़ी बार ट्राई किया उसको फ़ोटो लेने का, लेकिन वो क्या करती है, अपने आप को लीव्स यानी कि पत्तों के पीछे क्या कर देती है, अपने आप को छुपा देती है। हाइड्स यानी कि छुपाना और बिहाइंड यानी कि उसके पीछे, लीव्स यानी पत्ते, तो पत्तों के पीछे क्या करती है, खुद छुप जाती है। तो मैं उससे क्या कर, फ़ोटोज़ नहीं ले पाती उस वजह से। I like to read on sorry I like to read on the terrace. Terrace यानी होता है छत, तो वो क्या बोल रही है, मुझे छत पे पढ़ना पसंद है। I like to read on the terrace यानी कि मुझे छत पे पढ़ना पसंद है। Some time I tease it, tease यानी कि तंग करना या फिर किसी को परेशान करना। तो वो क्या बोलते हैं, कभी कभी मैं उसे क्या करती हूँ, परेशान करती हूँ। आई कॉपी इट्स सॉन्ग, मैं उसके गा जैसे वो गाती है वैसे ही मैं उसके गाने को क्या करती हूँ, कॉपी करती हूँ यानी दोहराती हूँ उसके गाने को। इट इज़ फन, मुझे इसमें मज़ा आता है। इट लाइक्स माई कंपनी, उसे क्या, उसे ये चीज़ें पसंद है, उसे मेरी कंपनी यानी कि मेरे साथ ऐसे रहना पसंद है। किसे, इस कुक्कू को। देखो नेक्स्ट पैराग्राफ, नेक्स्ट में क्या बोला है, कुक्कू लाइक्स कुक्कू, यानी कि अब पहले में क्या था आपका, कुक्कू लाइक्स कुक्कू यानी कि इस कुक्कू को ये कुक्कू पसंद है। अब सेकंड में क्या है, कुक्कू लाइक्स कुक्कू यानी कि इस कुक्कू को भी ये कुक्कू पसंद है। I live I live on a neem tree. अब देखो पहले तो ये कुक्कू बात कर रही थी, लेकिन अब कौन बात कर रहा है, ये कुक्कू बात कर रही है। तो क्या बोल रही है, I live on a neem tree. मैं कहाँ पे रहती हूँ, मैंने बताया था ना लीव यानी रहना, तो मैं कहाँ पे रहती हूँ, नीम के पेड़ पर रहती हूँ। Cuckoo's house is near my neem tree. Kuku का हाउस जो है यानी कि इसका जो घर है वो कहाँ पे है, नियर माय नीम ट्री, मेरे सॉरी नीम के पेड़ के पास में है। I start singing early in the morning. मैं रोज़ सुबह जल्दी गाना गाना स्टार्ट कर देती हूँ। Cuckoo and her parents like my voice. Parents यानी मम्मी पापा, कुकू और उसके मम्मी पापा को मेरा मेरी आवाज़ सुनना, वॉइस यानी आवाज़, मेरी आवाज़ सुनना पसंद है। Cuckoo tries to take my photograph. Kuku क्या करती है, मेरे फ़ोटोज़ लेना फ़ोटोज़ लेना चाहती है, मतलब कि फ़ोटोज़ लेने का ट्राई करती है। But I hide myself behind the leaves, पर मैं क्या करती हूँ, अपने आप को पत्तों के पीछे क्या करती हूँ, छुपा देती हूँ। बिहाइंड यानी कि पत्तों के, सॉरी लीव्स यानी पत्ते और बिहाइंड यानी कि उसके पीछे। मैं अपने आप को कहाँ छुपा देती हूँ, पेड़, पेड़ों सॉरी पत्तों के पीछे छुपा देती हूँ। She sits on the terrace, वो कहाँ पे बैठती है, सी यानी कि इस कुकू की बात करें, she sits on the terrace यानी कि छत पे बैठती एंड रीड बुक्स, और क्या पढ़ती है, बुक्स पढ़ती है। समटाइम्स शी टीज मी, कभी कभी वो क्या करती है, मुझे टीज यानी कि तंग करती है, परेशान करती है। She try she tries to sing like me, वो क्या करती है, मेरे तरह गाने का ट्राई करती है। It is fun, ये बहुत ही मज़ेदार होता है। शी लाइक्स माई कंपनी, और उसे भी क्या पसंद है, मेरी कंपनी यानी कि मेरे साथ रहना पसंद है। तो देखो बच्चों, पहले में इस कुक्कू ने अपनी बात करी थी और सेकंड में इस कुक्कू ने अपनी बात करी थी, ठीक है। आपको समझ में आया ये वाला दोनों। अब देखो बे बी में क्या कि ये एक्टिविटी फाइव ख़त्म हुई। तो आज हमने कौन सी करी, एक्टिविटी थ्री, फोर और फाइव, ये तीनों एक्टिविटी करी। आपको देखो इस एक्टिविटी का काम क्या करना है, अपनी नोटबुक में करना है, अपने होमवर्क में करना है, ओके। और नेक्स्ट एक्टिविटी हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। Thank you students.